Hello friends, welcome back to my channel. तो मैं शालिनी आपका हमारे चैनल Shalini4kitchen में स्वागत करती हूँ। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के साथ में afghani paneer की recipe शेयर करूँगी। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर 150 ग्राम paneer ले लिया है, जो कि मैंने इस तरीके से कट कर लिया है। आप देख सकते हैं मैंने इसे बड़े स्लाइस में कट किया हुआ है। तो फ्रेंड्स, अब मैं इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करूँगी और थोड़ा सा नमक ऐड करूँगी और मैं इन सबको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। उसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा काली मिर्च भी ऐड करूँगी। ये देखिए, मैंने थोड़ा सा काली मिर्च को ऐड कर लिया है। ऐड करके इसको सब तरीके अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगी ताकि ये सारे paneer पे अच्छे तरीके से लग जाए। अब मैं प्याज को रफली चॉप कर, चॉप कर लूँगी। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और मेरे वीडियो को पूरा देखिए और हो सके तो फैमिली और फ्रेंड के साथ में प्लीज़ मेरे वीडियो को ज़रूर से ज़रूर से शेयर करिए। तो फ्रेंड्स, ये सब कट हो चुके हैं। अब मैं कढ़ाई को गर्म कर लूँगी। अब मैं इसमें थोड़ा सा बटर ऐड करूँगी। बटर को अच्छे तरीके से पिघल जाने दीजिए। उसके बाद मैं paneer के क्यूब्स को इस पर ऐसे इस तरीके से रख लूँगी। paneer को फ्राई करना है। अगर आपके पास बटर नहीं है तो आप घी में भी फ्राई कर सकते हैं। अब मैं फ्रेंड्स इनको दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई कर लूँगी। फ्राई करने से इसका फ्लेवर, paneer का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। इसमें भी थोड़ा सा टेस्ट बढ़ जाता है। तो ये देखिए, हमारा paneer एक तरफ से पूरा सिक चुका है। अब मैं इसे इस तरीके से पलट लूँगी दूसरी तरफ से फ्राई करने के लिए। आप हम आपको हमारी रेसिपी कैसे लगी आप ज़रूर बताइएगा। तो ये देखिए, paneer सिक चुका है। अब मैं इसे दूसरे बर्तन में निकाल लूँगी। अब मैं इसमें थोड़ा सा घी डालूँगी, मिर्ची, अदरक लहसुन डाल डाल दूँगी। इसे फ्राई कर लूँगी अच्छे से। अब मैं इसमें प्याज को भी डाल दूँगी। ये थोड़ा सा काजू भी मैंने डाल दिया है। अब मैं इसमें प्याज को भी डाल दूँगी। प्याज को डाल के हल्का सा इसमें नमक डाल के गैस की फ्लेम को कम करके कवर करके रख देंगे थोड़ी देर के लिए। मैंने इसमें नमक डाला है। सबको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। मिक्स करके कवर कर दूँगी। ये देखिए, ये हाफ फ्राई हो चुका है। तो फ्रेंड्स, मैं इसे मिक्सर जार में निकाल लूँगी। ये देखिए, ये कुछ इस तरीके से पक चुका है।
मिक्सर जार में निकाल के इसमें थोड़ी सी ठंडी दही डाल के इसको अच्छे से एक फाइन पेस्ट बनाना है। अब मैं कढ़ाई को फिर से गैस पर रख दूँगी, इसमें थोड़ा सा घी डालूँगी और इसमें कुछ खड़े गरम मसालों को ऐड करूँगी। मैंने इसमें जीरे को डाल दिया है। अब मैं इसमें लौंग, इलायची, काली मिर्च और दालचीनी का टुकड़ा और तेज़पत्ता ऐड कर दूँगी। इन सबको अच्छे से फ्राई कर लूँगी। अब मैं इसमें पीसे हुए घोल को भी इसमें डाल दूँगी। अब इन्हें अच्छे अच्छे से पका लूँगी। ये देखिए, ये पक चुका है एकदम अच्छे से। अब मैं इसमें थोड़ी सी मलाई ऐड करूँगी। फ्रेंड्स, ये afghani paneer की recipe है तो ये paneer ऐसे ही बनाई जाती है। अब मैं इसमें थोड़ा सा गरम मसाला, धनिया पाउडर और काली मिर्च पाउडर डाल दूँगी। डाल के अच्छे से मसालों को भी कुक कर लूँगी। अब मैं इसमें हल्का सा कसूरी मेथी भी डाल दूँगी। डाल के इसमें थोड़ा सा एक एक कटी मिर्च को भी डाल दूँगी। अब मैं इसमें पानी को ऐड कर लूँगी। ये देखिए, ये paneer आप ज़रूर ट्राई करिएगा, खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। मैं थोड़ा सा नमक डाल दूँगी, नमक थोड़ा ही डालिएगा क्योंकि पहले भी हमने नमक डाला हुआ है। अब मैं इसे कवर कर दूँगी अच्छे से। तो फ्रेंड्स, अब ये पक चुका है। अब मैं इसमें paneer के क्यूब्स को भी डाल दूँगी। अब मैं फिर से इसे दो मिनट के लिए कवर करके कुक कर लूँगी। ये देखिए, मेरा paneer बन के रेडी है। मैं इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल दूँगी। अब ये रेडी हो गया खाने के लिए। तो फ्रेंड, मेरी वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक करें। Thank you for watching and मेरी वीडियो को शेयर भी करें। बाय।